नमस्कार, nakshra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के video में हम बात करेंगे केतु ग्रह के विषय में। केतु ग्रह के कुंडली के छठवें, आठवें और बारहवें भाव में दृष्टियों सहित क्या फल होंगे, इन पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा केतु ग्रह यदि अन्य ग्रहों के साथ युति बनाकर बैठे तब इसका प्रभाव कुंडली पर क्या होगा, यानी केतु के शुभ और अशुभ दोनों ही प्रभावों की चर्चा आज के video में हम करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, video ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक भी करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, त्रिक भावों के अंदर केतु ग्रह के क्या फल होंगे इस पर तो हम विचार करेंगे ही, परंतु केतु ग्रह को ये जानना आवश्यक है इसके विषय में कि ये कब अच्छा फल देता है। देखिए, केतु ग्रह यदि खुद की राशि में बैठा हुआ हो तो अच्छे फल देता है। अब सवाल उठता है कि केतु की खुद की राशि तो होती नहीं है। देखिए, केतु ग्रह मीन राशि को अपनी खुद की राशि मानता है, ठीक है, तो यानी केतु यदि मीन राशि में बैठे हुए हों तो सामान्यतः अच्छे फल देते हैं, ऐसा माना जा सकता है। इसके अलावा धनु राशि जो कि गुरु की ही राशि होती है, इसमें वह उच्च अवस्था के माने जाते हैं, अच्छा रिजल्ट देंगे। इसके अलावा मित्र राशियां जैसे कि मेष राशि या फिर वृश्चिक राशि, इन राशियों में भी केतु ग्रह सामान्यतः अच्छा फल देते हैं अपनी दशा अंतर्दशा के दौरान। अब मान लीजिए कि केतु ग्रह किसी भाव में बैठे हुए हैं, वहां पर राशि का अंक आपको तीन लिखा मिल जाए तो इसमें केतु ग्रह नीच अवस्था के माने जाते हैं, हम इनसे अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते। ध्यान रखिए, केतु जहां पर भी बैठेंगे वहां पर वहां से तीन भावों को और देख सकते हैं। केतु की क्योंकि पांचवी दृष्टि होती है, सातवीं दृष्टि और नवीं दृष्टि। इसके अलावा केतु क्योंकि एक वायु तत्वीय ग्रह है, इस बात को भी हमें हमें ध्यान में रखना होगा। कुंडली के दूसरे भाव और कुंडली के आठवें भाव में ये अति विशिष्ट कारक ग्रह माने जाते हैं। ये तो हुई सामान्य बात। देखिए, केतु की बात करें तो केतु किस चीज को दर्शाता है, ये जानकारी भी होना हमारे पास आवश्यक है। व्यक्ति की कोई भी अधूरी इच्छा का घोतक होता है केतु ग्रह। जीवन के अंदर एक तड़प, एक ललक, एक प्यास, यानी काश वो चीज हमें प्राप्त हो जाए, इस प्रकार की इच्छाएं केतु को दर्शाती हैं, यानी केतु से संबंधित हो सकती है, इस बात की संभावना बनती है। केतु यानी कुल मिलाकर अधूरी इच्छाओं का घोतक है। मोक्ष का कारक ग्रह बनता है केतु यदि शुभ ग्रहों का साथ इसे मिल जाए, कुंडली के बारहवें भाव में बैठा हो या नब्बे भाव में बैठा हो या अष्टम भाव में हो, इसके अलावा गुरु से दृष्ट या युत हो, ठीक है, यानी शुभ ग्रहों का प्रभाव होना आवश्यक है, तब जाकर ये मोक्ष का कारक बनता है, विशेष रूप से कुंडली के बारहवें घर में। लेकिन मान लीजिए बारहवें घर में यदि केतु बैठ जाता है लेकिन शुभ ग्रहों के प्रभाव में ना हो तो एकांत विरक्ति का घोतक भी ये होता है। केतु ग्रह दर्शाता है विक्षोभ को, अस्थिरता की प्रकृति को दर्शाता है, एक अनजाना डर, इसको व्यक्त करता है केतु ग्रह। जीवन काल के दौरान प्राप्त होने वाले असंतोष, ठीक है, अस्थिरता यानी किसी बात का पूरा ना होना, तो इनके लिए केतु ग्रह की स्थिति देखी जानी चाहिए। आइए सबसे पहले हम विचार करते हैं कि केतु ग्रह यदि कुंडली के छठे भाव के अंदर बैठ जाए तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। देखिए, केतु यदि कुंडली के छठे भाव के अंदर बैठते हैं कारक ग्रह बनकर, कहने का तात्पर्य, कारक ग्रह का तात्पर्य यह है कि मेष लग्न, वृश्चिक लग्न, धनु लग्न, मीन लग्न, ठीक है, ये सिंह लग्न, इन लग्नों की कुंडली में क्योंकि केतु कारक होते हैं, अच्छा रिजल्ट देंगे दशा अंतर्दशा के दौरान यदि ये स्वक्षेत्रीय, मित्र क्षेत्रीय, उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों तब।
तो किस प्रकार के फल हो सकते हैं? जातक एक अच्छा सलाहकार हो सकता है यदि छठे भाव के अंदर ये बैठ जाएं। परोपकारिता की भावना ऐसे जातकों के अंदर पाई जाती है। ज्ञानी भी होते हैं और अपने ज्ञान का सदुपयोग भी जीवन काल के दौरान कर पाते हैं। जानवरों के प्रति विशेष लगाव इनके मन में हो सकता है, किसी प्रकार के जानवर हों, चाहे वो पालतू जानवर हों या फिर अन्य कोई जानवर। ऐसे जातक निरोगी होते हैं, स्वस्थ होते हैं। हालांकि इसके लिए आपको कुंडली का लग्न भाव, लग्नेश की स्थिति और सूर्य की स्थिति पर विचार जरूर करना है और कुंडली के छठे भाव में जो राशि का अंक लिखा है उसके स्वामी ग्रह की स्थिति भी देखनी है, तभी हम ये कह पाएंगे कि जातक को निरोगी बनाएंगे। ठीक है, दुश्मनों पर जातक का अच्छा प्रभाव रहता है यदि केतु ग्रह किसी शुभ ग्रह के साथ बैठे हुए हो, क्योंकि केतु के पास दिमाग नहीं होता। जिस ग्रह के साथ ये बैठेंगे उसका स्वरूप धारण कर लेंगे, उसके बल को बढ़ा देंगे। यदि शुभ ग्रह के साथ बैठे हुए हैं तो शुभ ग्रह के प्रभाव को बढ़ा देते हैं। जैसे मान लीजिए कि गुरु ग्रह के साथ बैठ जाए तो जातक दीर्घायु होगा, अपने ज्ञान का सदुपयोग जातक कर पाएगा। केतु मान लीजिए कि किसी अशुभ ग्रह के साथ बैठ जाए तो अशुभता में भी फिर ये बढ़ोतरी कर सकता है। अशुभ प्रभाव की चर्चा अभी हम आगे करने वाले हैं। केतु यदि शुभ होकर बैठते हैं तो कानूनी मामलों में जातक को जीत प्राप्त होती है, यानी जातक एक उन पर देर सवेर जीत हासिल कर लेता है। मंगल के साथ यदि केतु बैठ जाए तो मंगल के शुभ प्रभाव में ये बढ़ोतरी कर देते हैं, बशर्ते मंगल नीच ग्रह के नहीं होना चाहिए। तो कहने का तात्पर्य गुरु के साथ और मंगल के साथ यदि केतु ग्रह कुंडली के छठे भाव के अंदर आकर बैठते हैं तो काफी अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं अपनी दशा या अंतर्दशा के दौरान। अब मान लीजिए कि कुंडली के छठे भाव में केतु बैठ तो गए हैं, लेकिन नीच राशि के होकर बैठ जाएं, जैसे कि मिथुन राशि के होकर, ठीक है, या फिर अकारक ग्रह बनकर बैठ जाएं, तो जातक का स्वभाव थोड़ा गुस्सेल किस्म का हो सकता है, जरा सी बात पर चिढ़ जाने वाला, कड़वा बोलने वाला भी ऐसा जातक हो सकता है। कार्य क्षेत्र में अस्थिरता हो सकती है, क्योंकि केतु पांचवी दृष्टि से कुंडली के दसम भाव को देखेंगे। साथ ही जो कर्मचारी उनके साथ लड़ाई झगड़े वाली स्थिति बनना, ठीक है। इसके अलावा अस्पताल इत्यादि में या कानूनी मामलों में पैसा खर्च होना, यदि मान लीजिए केतु ज़्यादा खराब हो जाए तो चोट दुर्घटना के कारण भी ये बन सकते हैं, तो अतः सब सावधानी बरतनी चाहिए, स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। केतु नवी दृष्टि से क्योंकि कुंडली के धन भाव को भी देखेंगे तो इसलिए परिवार कुटुंब के साथ मतभेद होना, लड़ाई झगड़े होने वाली स्थिति बन सकती है। तो अतः वाणी पर संयम रखें, यानी वाणी पर यदि संयम रखेंगे और शांत चित्त होकर कार्य करेंगे तो निसंदेह केतु के नकारात्मक प्रभाव में कमी लाई जा सकती है। भगवान श्री गणेश की बुधवार को आराधना करें, किसी भी रूप में, यानी भगवान श्री गणेश की पूजा करें, बुध ग्रह को बलवान करें शुभ तरीके से, तो केतु ग्रह के नकारात्मक प्रभाव में निश्चित रूप से कमी आती है। आइए अब बात करते हैं कि केतु यदि कुंडली के अष्टम भाव में यदि बैठ जाएं तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, केतु ग्रह यदि कुंडली के अष्टम भाव में आकर बैठते हैं तो देखिए कुंडली का अष्टम भाव है रहस्यों का भाव, और यहाँ से हम आकस्मिक चीज़ों का विचार प्रमुख रूप से करते हैं। केतु ग्रह यदि यहाँ पर कारक ग्रह बनकर यदि बैठते हैं तो जातक गूढ़ विषयों का जानकार होगा। तंत्र, मंत्र, यंत्र, वैदिक ज्योतिष या फिर आध्यात्मिक चीज़ों में कोई भी आध्यात्मिक चीज़ जिसमें जातक रुचि ले सकता है। तो केतु यहाँ पर बैठेंगे, पहली बात तो अति विशिष्ट कारक ग्रह भी बन जाते हैं, लेकिन बशर्ते कि शुभ ग्रहों के प्रभाव में हो और स्वक्षेत्रीय मित्र क्षेत्रीय होकर बैठे हुए हो। धर्म कर्म में जातक की आस्था बनी रहती है। दशा अंतर्दशा के दौरान जातक को ये धन लाभ करा सकते हैं, आकस्मिक धन लाभ की स्थिति बनती है। वाणी जातक की प्रभावशाली रहेगी यदि केतु शुभ होकर बैठे हुए हों। जातक आध्यात्मिक चीज़ों में रुचि लेगा, मोक्ष का कारक ग्रह बनते हैं केतु यहाँ पर बैठकर, क्योंकि पांचवी दृष्टि से कुंडली के बारहवें घर को देखेंगे। अनासक्ति का भाव जातक के अंदर रह सकता है। इसके अलावा परिवार कुटुंब की देखभाल करने वाले, परिवार को साथ ले चलने वाले ऐसे जातक कहे जा सकते हैं यदि केतु शुभ होकर शुभ ग्रहों के प्रभाव में बैठे हुए हों तब। अब मान लीजिए कि केतु बैठ तो गए हैं अष्टम भाव के अंदर, लेकिन नीच राशि के होकर बैठ जाएं, शत्रु राशि के होकर बैठ जाएं या पापक ग्रहों के प्रभाव में आ जाए, तब हम ये नहीं बोल सकते कि अति विशिष्ट कारक केतु हमें अच्छा ही रिजल्ट देंगे। ऐसी परिस्थिति में फिर जातक को अपने कैरेक्टर का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। अन्य लोगों का सम्मान करना चाहिए, अपने बराबरी वाले लोगों का या फिर या विपरीत लोगों का सम्मान करना चाहिए, ठीक है। कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य, कोई भी ऐसा कार्य जिसमें वह निंदा का पात्र बने, बचना चाहिए, जल्दबाजी से बचना चाहिए। धन की प्रकृति अस्थिर हो सकती है, यानी आकस्मिक धन हानि भी हो सकती है। गुरु यदि बैठे हुए हैं, गुरु का प्रभाव पड़ जाए तो केतु शुभ होकर जातक को आध्यात्मिक कार्यों में लगा सकते हैं। धर्म कर्म में रुचि लेने वाला जातक होगा और यानी कुल मिलाकर केतु यहाँ पर बैठकर जातक को अच्छा ही रिजल्ट देंगे। लेकिन यदि नीच राशि के हो गए तो अनेक प्रकार के रोगों से जातक ग्रसित रह सकता है, व्यर्थ का पैसा बर्बाद हो सकता है, ठीक है। यानी कह सकते हैं कि लड़ाई झगड़े वाली स्थिति और खान पान और वाणी पर यदि ध्यान रखें तो निसंदेह जातक नकारात्मक प्रभाव से बच सकता है। आइए अब बात करते हैं कि केतु यदि कुंडली के बारहवें घर में बैठे यानी ट्वेल्थ हाउस में यदि बैठ जाए तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों आइए अब बात करते हैं कि केतु यदि कुंडली के बारहवें घर में बैठ जाएं तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। देखिए, केतु ग्रह यदि स्वक्षेत्रीय होकर, मित्र क्षेत्रीय होकर, कारक ग्रह बनकर यदि बैठते हैं तो अच्छा रिजल्ट देंगे। जातक देश विदेश की यात्राएं करने वाला रह सकता है, यानी चला फिरी वाला कार्य जातक के जीवन काल में रह सकता है। केतु को क्योंकि मोक्ष का कारक ग्रह माना जाता है और बारहवें भाव में जब केतु बैठेंगे तो साधुता के गुण, सन्यासीपन के गुण जातक के अंदर पाए जा सकते हैं। सांसारिक विरक्ति की भावना उसके अंदर पाई जा सकती है। इसके अलावा केतु बारहवें घर में बैठते हैं तो जातक को जासूसी इत्यादि कार्यों में भी सफलता प्रदान करते हैं, यानी कोई भी सुरक्षा एजेंसियों से संबंधित ऐसे कार्य जिसमें जासूस इत्यादि की आवश्यकता हो, वहाँ से संबंधित कार्य भी जातक कर पाता है। जातक अच्छा मनोवैज्ञानिक होगा, शत्रुओं पर जीत दर्ज करेगा, शिक्षा ठीक प्रकार से रहेगी, यानी ठीक ठाक रहेगी। हालांकि शिक्षा की जब भी बात चल रही हो तो पंचमेश और नवमेश की स्थिति को अवश्य देखें।
शुभ कार्यों में जातक धन खर्च करता है। यदि बारहवें घर में केतु ग्रह बैठे हुए हों, अच्छा साहित्यकार हो सकता है, कवि हो सकता है, लेखक हो सकता है, क्योंकि एकांत का गुण जातक के अंदर पाया जाता है। तो सीधी सी बात है कि जातक अच्छा कवि, लेखक या संपादक हो सकता है, इस बात की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। हालांकि इसके लिए आपको बुध ग्रह की स्थिति, पंचमेश, नवमेश की स्थिति और दसमेश की स्थिति पर विचार जरूर करना होगा, क्योंकि लग्न लग्नेश यदि कमजोर हो, पंचमेश जो कि बुद्धि का कारक ग्रह है कमजोर हो, तो हम फिर ये उम्मीद नहीं कर सकते कि केतु ग्रह हमें संपादक ही बना देगा। ठीक है, कहने का तात्पर्य है कि ग्रहों का, अन्य शुभ ग्रहों का सपोर्ट आवश्यक है। केतु बारहवें घर में यदि बैठते हैं तो जातक गोपनीय तरीके से कार्य करने वाला भी रह सकता है। केतु ट्वेल्थ हाउस में बैठेंगे तो अपनी पांचवी दृष्टि से कुंडली के चतुर्थ भाव को देखेंगे। अब चतुर्थ भाव को जब वो देखेंगे तो घरेलू सुख शांति भी प्रदान करते हैं, शत्रुओं पर विजय दिलवाएंगे, जनता का समर्थन ऐसे जातकों को प्राप्त होगा। शत्रुओं का पर विजय दिलवाने का तात्पर्य है क्यों, क्योंकि केतु अपनी सातवीं दृष्टि से कुंडली के छठे भाव को देखेंगे। इसके अलावा आकस्मिक धन लाभ या आकस्मिक धन खर्च जातक का होता रहता है, हालांकि, लेकिन सोच समझ के जातक खर्च करता है। अब बारहवें घर में यदि केतु बैठ गए, लेकिन मान लीजिए कि नीच राशि के होकर बैठ गए, शत्रु राशि के होकर बैठ गए, तो हम ये नहीं कह सकते कि केतु जातक को विजय ही दिलवाएगा या फिर मोक्ष की तरफ ही ले जाएगा। यहाँ पर जातक एकांत प्रिय हो सकता है और अवसाद इत्यादि से गुजर सकता है, नेत्र पीड़ा बनी रह सकती है, मन अशांत रह सकता है किसी कारणवश, ठीक है, शत्रुओं से जातक परेशान रह सकता है, नकारात्मक विचार कई बार उसे परेशान कर सकते हैं, मामा बुआ मौसी के साथ संबंधों में आ, कह सकते हैं खटास आ सकती है, या कह सकते हैं कि ननिहाल पक्ष से कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत मत भिन्नता वाली स्थिति रह सकती है। यानी कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य है कि जातक एकांत भी पसंद करेगा और जातक का धन खर्च भी होता रहता है यदि केतु नकारात्मक हो जाता। यदि आप प्रत्यक्ष रूप से देखें आपकी कुंडली में केतु निगेटिव फल यदि दे रहे हो तो अपनी कुंडली में देखें कि बुध यदि कारक हो तो बुध ग्रह को बलवान करें वैदिक तरीके से, लेकिन और गूगल धूप इत्यादि करें, भगवान श्री गणेश की किसी भी रूप में आप पूजा करें तो केतु के नकारात्मक प्रभाव में निसंदेह कमी आती है। मित्रों, कार्यक्रम ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर न हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।